हलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे यूट्यूब चानल में स्वागत है आज हम लोग सिखेंगे एकसल के अंदर कुछ मैजिकल ट्रिक जिसे कि आप कुछ की का यूज़ करके जैसे कंट्रोल प्लास इंटर आपने मेरा थंबनेंस में पढ़ा होगा उसे यूज़ करके हम लोग कुछ भी डेटा को तुरंट से तुरंट उसका वर्क कर सकते हैं उसमें फिल कर सकते हैं तो यहाँ पर देख रहे हैं कि हमने दो नमबर लेना है नम और नम टू और उसको हम लोग जोड़ेंगे तो सबसे पहले डेटा को लेने के लिए आप जितना दूर में डेटा को लेना चाहेंगे उसे सेलेक कर लिजिए और यहाँ पर आप एक फर्मूला का यूज़ करेंगे इक्वल टू रैंड बिट्विन और इस फ़र डवल क्लिक करेंगे अब यह पूछता है आपसे कम से कम नमबर आपको कितना लेना है तो यहाँ पर हमने डाल दिये 30, और अब हाइस नमबर आपको जो लेना है अब डाल दिये 80 और उसके बाद आपको कंट्रोल के साथ इंटर बटन अगर इंटर करेंगे तो सिफ आपका एक ही में नमबर फिल होगा तो कंट्रोल के साथ इंटर बटन प्रेस करेंगे इससे आप देखेंगे कि आपके सामने एक मैजिक होगा और इसमें आपका अटमेटिक पूरा डेटा फिल होगा तो जैसे ही प्रेस करेंगे control enter तो यहाँ पर automatic इसमें number आ गया है अब इसको centralization कर लिए लेकिन इसमें number जो होगा वो change होगा जैसे कि यहाँ पर अगर हम add कर रहे हैं equal to यह plus a2 plus b2 तो अब देख रहे हैं कि वहाँ पर number automatic आपका change हो गया तो अब इस number को हमको fix करना है तो इसके लिए हम लोग इसको select कर लेंगे और इसपे copy करके paste special में जाएंगे और value इसको select करके ok करेंगे ताकि यह जो value है वो आपका fix हो जाए अब यहाँ से यह change होने वाला नहीं है अब हम इको सभी को जोड़ना है तो फिर से सब को select कर लिए और equal to sum formula का use करेंगे अब इसमें आप दोनों को select कर लेंगे A2 से लेकर के B2 दोनों को जोड़ेंगे अब control के साथ enter button दवाएंगे तो जैसे देखेंगे आपके सामने फिर से एक बार जादू होगा और यह automatic सारे number को आपके सामने क्या कर देगा जोड़ देगा तो इस तरह से हम लोग इसका use कर सकते हैं अब यहाँ पर हम लोग subtract का भी use कर सकते हैं तो direct आप इसको equal to A2 minus B2 और फिर से control के साथ enter button प्रेस करेंगे तो अब यहाँ पर automatic सब को subtract कर दिया अब फिर से equal to A2 into star का symbol देंगे B2 और फिर से control के साथ enter button तो यहाँ पर automatic सब को multiply कर देगा अब यहाँ पर division equal to A2 और back select का use करेंगे B2 फिर से control के साथ enter button तो control enter यूज करने के बाद आप जितना दूर data को select करेंगे उसमाइ automatic अगर formula रहेगा उस पर apply कर देगा अब यहाँ पर decimal जो number है वो ज्यादा है तो यहाँ से हम लोग increase और decrease कर सकते हैं अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो इसे like करें subscribe करें मेरे channel को धन्यबाद